असलाम अलेकम students students आज हम first year की first poem the rain को study करेंगे दर रेन को डवर हट डेवीज ने यह लिखा है a डवर हट डेवीज एक एहम English poet है उसने मुझेड़ मौझौार्थ पर मुझेड़िफ किसम की नजमे लिखी है सुडेंट से जब भी आप पोईटरी को पड़ रहे हूं तो सबसे पहले पोएम को देखेंगे पोएम पेज पर कैसी लगती है अब जब आप इस पोएम को देखते हैं तो आपको नजर आएगा कि इस पोएम को जो है वो दो स्टैंजाज में अरेंज किया गया है जिस तरह से प्रोज को पेराग्राफ की शकल में अरेंज किया जाता है इसी तरह से पोएम को स्टैंजाज की शकल में जो है वो रेंज किया जाते हैं तो आप जब इस पोएम के स्टैंजाज को देखते हैं तो हर स्टैंजा में छे लाइन जो है वो पोएट ने जो है वो डाल जो है वो खोलें मेरे पास यह बुक का जो है वो पेज 55 है आपके पास जो है मुक्तलिफ हो सकते हैं लेकिन आप अपनी जो हो जब खोल लें तो इन चीजों को जह हो देहन में रखेंगे के इम्तिहानात में आप से पोईट्री के लिहाज से यह चीजें जो हो पूछी जाती है और आपने इन चीजों पर कंसंट्रेट करना है सबसे पहली बात तो यह कि आपकी कोईम की अच्छी तरह से आपकी इसके साथ अच्छी तरह से कंप्रींशनi होगी अगर आप से इस इस में से सिनोनम वह पूछा जाएंगे तो आप आप जाब दे सकेंगे और से अगर कोई और कहसें में पूछ लिया जाए आप उसका जवाब भी दे सकेंगे इसके के अलावा आप से शौर्ट क्वेस्टिन बारे में पूछा जा सकते हैं जो होती है कि इस में से एक सेंजा या कुछ लाइन जो है वह आपको दे दी जाती है और आप से जो हो कहा जाता है कि आप उनको विद रेफरेंस टुदा कॉंटेक्स जो है वह एक्सप्लेंड करें अब यह विद रेफरेंस टुदा कॉंटेक्स एक्सप्लेंड करने का मैथड जो है वह बाद में किसी वीडियो लेक्चर में बताऊंगा फिलहाल हमारी कंसर्ण यह है कि हम इस पोएम को पढ़ें और इसका मतलब जो है वह समझने की कोशिश करें और इसके अलावा पोईटरी ल पर अपडेट करता रहूंगा आप वहां से उनको कंसर्ट कर सकते हैं अगर आपको किसी भी चीज की समझना लगे तो आप कमेंट्स के थरू मुझ से पूछ सकते हैं वैसे वह आप इन वीडियो लेक्चर को देखकर इनके कॉंटेंट्स के बारे में जो है वह अपने बेहतर कर सको मैं पूरी कोशिच कर रहा हूं कि मैं एक ऐसा प्लेटफॉर्म करूं जो नाइन टैन्थ फर्स्ट यर सेकंड एर ग्रैजुएशन और पोस्ट ग्रैजुएशन स्टूडेंट्स की जो इंग्लिश के लिहास से जरूरतों को पूरी कर सके और जब आपके पूरिम देखते हैं कि इसमें जो है और आपको समझ आगई होगी कि यह बारश के बारे में होगी तो बारश जो है वो एक फित्रत का फैनन मेन है फित्रत का जो है वो इनसां के खिलाब हो जा सकते हैं बारहल एप ने विए फोड़ासा डिफरेंट एंगल लिया है इस चीछ को बारिश को रह κα्पारियों Schools इस तरह से अफेक्ट करती है पहली लाइन जो है वो यह है I hear leaves drinking rain I hear rich leaves on top giving the poor beneath drop after drop a sweet nice to hear these green leaves drinking near okay the students यह जो है वो फर्स सैंजा है इस सैंजा में शायर ने जो हो हमें एक it is raining and the rain drops are falling on the leaves of the trees and the leaves of the trees which have been thirsty perhaps for a long time are drinking them but the leaves on the upper part of the plant or on the upper part of the tree they are getting more rain as compared with the leaves which are behind that's why the poet has called upper leaves the rich leaves and the lower leaves the poorly here the poet might be using a metaphor which points to different classes of society society is always comprised of two major classes upper classes and lower classes upper classes get all the benefits first and whatever is left from them goes towards the lower classes जहें में रखने वाली है कि माशरे के जो अमीर तबके होते हैं वो हर चीज़ हर फाइदे को जो है पहले इस्तमाल करते हैं जबके माशरे के जो ग्रीव तबके होते हैं उन जब्सक्तार हैं अब कितार में कहां पर खड़े हो जाते हैं यह बहुत एहम है अगर आगे खड़े हो गए तो आपके लिए जो है वो हर चीज़ जल्दी आ जाएगी लेकिन अगर आप जो आप जो आप बहुत बाद में जो है वो चीज़े आएंगी इसके लावा जो एक इशारा और मिल सकते हैं वो होम लेस्नेस का जो है वो इशारा मिलता है यह यह जो है ऊपड़े मुश्खिल होती है तो यह उस में भी बता रहा होगा के रहें जो हो और जो है उनली प्लेस देख शेल्टर और टेक रफ्यूज इस अंडर आट्री बटर वें देस्ट अंडर ट्री तो रेंड्राप्स जो है वो टीप उन ट्रिकलिंग उन दैंड बिकाम सम्टिंग सम्टाइंज आ सोर्स आफ ट्रबल पॉद यानि ग्रीब लोगों को जब बार पर गिरता रहता है और अगर यह कोई इस किसम का मौसम हो जैसे सर्दी है तो यह काफी ट्रबल समझे है लेकिन इसके बावजूद जो है वो लोग बारिश को पसंद करते हैं यह इस सेंजा की जो लास्ट टू लाइंज जो है वो इसी तरफ जाह वो इशारा करती है कि टिस स्वीट नॉइस टू है थीज ग्रीन लीवज द्रिंकिंग नियर तो यह जो है वो इन स्पाइट फॉल दिफिकल्टी बारिश भी जो है वो एक वैलकमिंग नोट होती है लोग जो है इसका इसका इंतजार करते हैं दूसरे स्टैंजर को जो है वो स्ट्रूद जो देखें आ विदेखें ग्रीन इस चाम अवच आू अव तो यह जो है वो घंडि नहीं डॉपार तीज ए लूव क्रीश तो पह बारे बदेखें जो यहां पे आपर जा स्टैंग रोल यहां पे रहा ह। यहां पे बार्ण्य का एज वीज थीज ग्रीन दूड फिम पेश्ट इस काली रिंबो आपियर्ज समय इन दे स्काई तो यह सब कुछ होता है कि जब सूरज निकलता है उसके बाद रौशनी जो है और रौशनी जो है वो बारश के हवा में मौलक कत्रों से जब जहाँ रिफलेक्ट होती है तो एक रिंबो जो है वो अपियर होती है और लोग जो है उस रि बारश जो है वो sometime rain can be something very troublesome something very which can create lot of difficulties तो लेकिन वो होप जो है वो यही का रहा है कि the sun will start shining very brightly after the rain and the weather will become very pleasant the scene will become very pleasant community students स्थुटी सी ब्युद्फ कोई में सईyo जो हमें बताया है पिक तो जो हो बारे बार नेचयर के बारे है इस चीजच के लिए फाइदे बंद है लेकिन वायदे में जो है वो नेचयरais के लिए पत्त selfish US नहीं है SD नहीं आपने और वह सकते हैं कि शायर का मतलब ये भी हो सकता था या ऑनकांशियस्ट नी शायर में जो हो ये बात पूर्ट ने हो ये बात जो है और आप आप से एने मुश्किल वर तो इस पोई में जो हो नहीं है लेकिन फिर भी जो है सब्सक्राइब निकला हुआ है अमेजिंग इसका सिनोनम हो सकते हैं आप इसके क्वेस्टन अगर देख लें तो आपसे पूछा जा सकते हैं आपसे पूछा जा सकते हैं इस तरह से भी आपसे सब्सक्राइब आपसे पूछा जा सकते हैं इसके अलाबा आपसे कहा जा सकते हैं डिस्क्राइब देख रुक जाने के बाद आप उस सीन को जो है वह डिस्क्राइब करें सब्सक्राइब करें लेकिन आप आप जहाओ देख सकते हैं कि इसको इसको इसन प्रूटेक्स्ष के बारें इसी तरह से आप क्लास्रूम में पढ़ते हैं उसी तरह से आप यहां पर भी इसको जो है वो इस्तमाल कर सकते हैं आप मेरे वीडियो लेक्ट्टर जो है उनको मेरी यूट्यूब चैनल एडमेड पबलिक पर देख सकते हैं मैं नाइन टैंथ फर्स्ट यर सेकंड यर ग्रैज इसके लावब मैं अपने फेस्बूक पेजिस पर भी काफी ज्यादा रिटन मिटेरियल स्पोर्ट मिटेरियल स्टूडेंट्स के लिए उनसे फाइदा उठाना चाहते हैं उसको जो है वो अप्लोड